इसे पहले वाले वीडियो में आपने देखा था जोदपूर का महरान गडफोर्ड और आब आप देखने वाले हैं जस्वन थाड़ा जिसे मारवाड का ताजमहल भी कहा जाता है आज मैं आपको इस एतियासिक जगे के बारे में कुछ इंट्रेस्टिंग बाते बताऊँगा तो बनी रहे हैं मेरे साथ और इस वीडियो को एंट तक देखना ना भूले इसे सन अठारासो निग्नियाडवें में जोदपूर के महराजा जस्वन सिंग दृत्य की याद में उनके उत्रादिकारी महराजा सरदार सिंग ने बनवाया था इसको बनाने में राजस्तान के मकराना के संग मरमर को यूज़ किया गया था और ऐसा कहते हैं कि उस वक्त इसे बनाने में लगपग 2,84,678 रुपय का खर्चाया था बेसिकली ये जो जगे है वो राच परिवार के दास अंसकार के लिए यूज की जाती थी एंट्री करने के साथ ही आपको इस जगे की खूपसूरती का एहसास हो जाएगा खूपसूरत बगीचों के बीचों बीच पनी सफेद मार्बल की ये चम के लिए इमारत आपके दिल को छू लेती है पासी में एक छोटी सी जील भी है जो इस जगे को चार-चार लगा देती है जील का निर्मान महराजा अबह सिंग जींग ने करवाया था जस्वन थाड़ा का जो शिल्प है वो राजस्थानी और मुगल काली निस्थापत्य का मिश्रण है सामनी की और निकले बरामदे का इस्थापत्य जहां मुगलों से प्रभावित है वही उपरी ढाचा बीच में मंदिर की शकल लिये है और दोनों और से छोटी बड़ी चेत्रियों से गीरा है ज्यादा डिस्टेंस पर नहीं है अब महरानगड से जब वापस लोटो गे तो एक रास्ता नीचे की तरफ सेटी की तरफ चला जाता है दूसरा जो रास्ता है एक लैंडमार के स्टैच्यू एक स्टैच्यू बना हुआ है घोड़े पर कोई तो वहां से आप आ सकते हो इध वान वान तू थ्री या स्टैच्यू वन थाड़ा लोगों का कहना है कि जिस तरह ताज महल चांदनी रात में एकदम चमक उठता है ठीक उसी तरह ये जस्वन थाड़ा की जो इमारत है ये भी चांदनी रात में एकदम चमक उठती है शायद यही वजह है कि लोग इसे ताज महल आफ मारवाड कहते है कि प्लीज रिमूब यॉर शूज है तो आपको एक बड़ा हॉल दिखाई देगा उसके दो हिस्से में आपको जो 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 नरेश थे जो राजा थे उनकी फोटोग्राफ्स और उनके बारे में डिटेल्स मिलेगी वहीं दूसरी तरफ आपको राजा जैस्वन सिंग जी की तो इस तरीके से जैस्वन थाड़ा पूरा विजिट करने के बाद अब मैं निकलने वाला हूँ अपने नेक्स्ट जगे की और जिसका नाम है उमेद पहलेस जोदपुर की शान उमेद पहलेस तो आए जानते हैं कुछ खास बाते उमेद भवन के बारे में इसका निर्मान महराजा उमेद सिंग ने करवाया था लगबग 30,000 मजदुरों की महनत का नतीजा है यह महल दुनिया के सबसे बड़े पर्सनल यानि नीजी महलों में से एक है इसे बनाने में लगबग उस वक्त 11,000,000 रुपे लगे थे इस महल के फिलहाल तीन हिस्से हैं एक हिस्सा होटल में बदल दिया गया है दूसरा राच परिवार की निवास इस्थान की तोर पर यूज लिया जाता है और तीसरा हिस्सा म्यूजियम में बदल दिया गया है जिसे हम देखने वाले है उमेद भवन देश के सबसे luxury hotelों में से एक है उमेद भवन Palace अपनी luxury structure के लिए famous है इसलिए यहां एक राथ ठहरने का किराया भी लाखों में है उमेद भवन Palace के महरानी और महराजा Presidential Suite में एक राथ का किराया आठ लाक रुफे से भी ज्यादा है इस महल को काफी धीमी गती से बनाय गया था और इसके पीछे का कारण वहाँ के लोगों को रोजगार दे रहा था इस उमेद भवन पहलेस को बनाने के लिए डिजाइन का काम आर्किटेक्ट हैंडरी वॉन लेंचेस्टर को सौपा गया था यही एक ऐसा बीसवी सदी का महल है जो बाढ़ राहत परियोजना के अंतरगत निर्मित हुआ महल को तराशे गए बलवा पत्रों को जोड़ कर बनाय गया था महल के निर्मान के दौरान पत्रों को बादने के लिए मसाले का उप्योग नहीं किया गया था यह विशिष्टा बड़ी संख्या में परियटों को इस महल की और आकरशित करती है तो चलिए सबसे पहले हम एंटर करेंगे म्यूजियम के अंदर और म्यूजियम में जाकर इसके जो बेश कीमती ख़जाना है उसको देखते है अक्सर हमने कहानियों में मूवीज में या फिर किसी को कहते हुए सुना है कि एक राजा होता है उसके पास एक ख़जाना होता है तो मैंने भी कुछ यहां ऐसा ही फील किया हलाकि इस वक्क ख़जाना थोड़ा सा चेंज हो चुका था सोने चांदी के जेवर नहीं थे बट यहां पर मुझे एंटिक चीज़े देखने को काफी मिली थी जिनकी कीमत आज के टाइम पे लाकों में होगी तो यह जो कलेक्शन था फोर एक्जांपल आप स्क्रीन पर अभी देख रहे हो यह घड़ी हुआ कलेक्शन था एक पूरा फुल एक रूम पूरा एंटिक वाच यानि जो घड़िया थी उससे पूरा भरा हुआ था और हर तरह की घड़ी थी उनकी डिजाइन अपने आप मे यूनिक थी तो जैसे ही मैंने इस रूम में एंटर किया तो मुझे देखकर इतना मतलब मैं I was super excited कि किस तरीके से हर डिजाइन की एक गड़ी बनी हुई थी एक छोटी से छोटी चीज अगर उसकी कीमत आप आज के टाइम पर लगाएं तो I don't think so कि मैं उसकी कीमत भी लगा तो इस तरह की कई सारी चीजे आपको म्यूजियम में देखने को मिलेगी काच के बरतन चेनी मिट्टी के बरतन उस वक्त राजा रानी के जो परस्नल यूज में जो चीजे ली जाती थी जैसे परिफ्यूम की बॉटल हो गए या डाइनिंग एरिया हो गया या फिर जो डेक यहां से रूबरू होते हैं तो एक अलग experience आपको देखने को मिलता था हलाकि एक चीज मैं कह सकता हूं इस चीज यह सारा ख़जाना देखने के बाद यह चीज आप अंदाजा लगा सकते हो कि उस जमाने में भी पैसा बोलता था और आज तो आप जानते हैं आज भी पैसा तो यह चीज से मिलाइटी मुझे लगी कि पैसा है तो सब कुछ है बाकी तो आप जानते हैं हकीकत है यह अभांकि नुझें तरह हमारा सफर जो है उमेद भावन का भी अवैंड हो रहा है वोमेद भावन में जर्फ उम्यूजियम है और यहां के जो रैल फैमिली थी उस से रिलेटेड जो भी स्टफ है उनका डाइनिंग उनका पॉलू से रिलेटेड तो म्यूजियम में यहां रखे हुए और यू किन गेट आइडिया ऑल्सो जो पेंटिंग्स है रूम्स है उनके बारे में भी आपको डेटेल मिल जाएगी तो चलिए अब इसी के साथ अलविदा कहने का वक्त आ गया है फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ एक नई जगे के साथ तब तक लाइक करते रहिए सब्सक्राइब करते रहिए मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए प्रतीप दिल से